हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं vocab by SP Bakshi. Friends, पिछले lecture में हमने टेन वर्ड्स डिस्कस किए थे, आज हम आगे टेन वर्ड्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो lecture बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड्स, एक एक पॉइंट को बड़े ध्यान से समझिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, let's start. देखिए यहाँ जो वर्ड है, सबसे पहला जो वर्ड है वो है अल्ट्रुइज्म। अल्ट्रुइज्म। और फ्रेंड्स यहाँ हम सीरियल नंबर उसी को आगे बढ़ा लेते हैं, यानी टेन हमने जो वहाँ पिछले lecture में वर्ड किए थे उसी को हम अब आगे बढ़ाते हैं, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन। क्लियर? अल्ट्रुइज्म। हालांकि इस वर्ड को हम नॉर्मल लुइस में भी पढ़ चुके हैं। क्लियर फ्रेंड्स? अल्ट्रुइज्म। तो अल्ट्रुइज्म क्या होता है? ये होता है फ्रेंड्स परोपकारिता। अल्ट्रुइज्म यानी परोपकारिता। और एक चीज़ और बता दूं मैं, जहां पर भी I S M अगर कहीं सफिक्स लगता है तो वो मोस्टली वर्ड्स को क्या बना देता है, वो नाउन बना देता है। क्लियर? तो अल्ट्रुइज्म यानी परोपकारिता, अल्ट्रुइज्म। एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, he is imbued with altruism. He is imbued with altruism, U I S M. अब देखिए यहाँ एक वर्ड से हमने तीन चीजें लर्न कर ली। एक तो अल्ट्रुइज्म का मीनिंग, और दूसरा एक इम्ब्यू दूसरा वर्ड हमें मिल गया, और तीसरी बात ये हमें मिल गई कि जहाँ भी इम्ब्यू आता है इसके बाद प्रिपोजिशन क्या फॉलो होती है, वो होती है विद। और इम्ब्यू का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? ओत प्रोत, यानी जिसे हम कह देते हैं भरा हुआ। तो इस वर्ड, इसका मीनिंग क्या हुआ? परोपकारिता से ओत प्रोत। अक्सर हम यूज कर लेते हैं इस वर्ड को ओत प्रोत, यानी भरा हुआ। सिंपल भाषा में कहें तो भरा हुआ। क्लियर फ्रेंड्स? और ये होता है अल्ट्रुइज्म। बात क्लियर हो गई। परोपकारिता जानते हैं। अब परोपकारिता की बात हो रही है तो फ्रेंड्स परोपकारी की भी हो जाए। अब परोपकारी क्या होता है? एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरे की भलाई करता है, दूसरे का फेवर वो करता है, उसको कहते हैं हम अल्ट्रुइस्ट।
U I S T, altruist. और ये जो वर्ड है ये क्या है फ्रेंड्स? ये भी नाउन है, अल्ट्रुइस्ट। और ये हो गया फ्रेंड्स परोपकारी। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है एमास। एमास का मतलब होता है इकट्ठा करना, यानी टू गैदर, गैदर करना किसी चीज को, एमास। और ये है फ्रेंड्स वर्ब, यानी इकट्ठा करना, और you can say to gather. Point clear हुआ? एमास यानी the police is amassing evidence, the police is amassing evidence, evidence. Clear हो गई बात? तो अमास एविडेंस का मतलब क्या हो गया? प्रमाण इकट्ठा करना, प्रमाण इकट्ठा करना। एक और बड़ा सुटेबल सा एग्जाम्पल हमें मिल सकता है, जैसे हम कह देते हैं troops are amassing on the border, troops are amassing on the, चलो लिख लेते हैं चाइना बॉर्डर। आजकल चाइना से ही तनातनी हमारी चल रही है ज़्यादा, पाकिस्तान तो चुप बैठा है। तो troops are amassing on the China border. Clear हो गई बात? अच्छा, ये जो वर्ड है फ्रेंड्स अमास यानी इकट्ठा करना, गैदर, इसका जो एक एंटोनिम हो जाता है वो हो जाता है डिस्पर्स, और ये क्या हो गया इसका एंटोनिम। क्लियर? तो डिस्पर्स इसका अपोजिट हो गया। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एक्रीमोनियस। एक्रीमोनियस यही लिख लें, चलिए एक्रीमोनियस। और एक्रीमोनियस का मतलब होता है फ्रेंड्स कटु, कड़वा, उग्र। और देखिए यूएस वाले जो ज़्यादातर वर्ड्स होते हैं वो होते हैं फ्रेंड्स एडजेक्टिव। तो ये जो एक्रीमोनियस होगा ये क्या होगा? एडजेक्टिव होगा, और इसका मतलब हो जाएगा कटु या उग्र। जैसे हम कह देते हैं बड़े कटु स्वभाव का है, हम कह देते हैं sharp, caustic. Clear friends? Caustic, sharp और कास्टिक। जैसे हम कह देते हैं इसको एक एग्जांपल ले लें, एक्रीमोनियस सिचुएशन, बड़ी कटु स्थिति, एक्रीमोनियस रिलेशनशिप, Situation. Clear friends? और you can say acrimonious relationship, यानी कड़वे संबंध, यानी संबंध जहां अच्छे नहीं चल रहे हैं तो वहां हम क्या यूज़ कर लेते हैं, एक्रीमोनियस रिलेशंस हम यूज़ कर सकते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं फटाफट। फ्रेंड्स, एक्रीमोनियस के साथ साथ एक वर्ड, एक यहाँ सेंटेंस अक्सर मिल जाता है कि they had an acrimonious divorce. जो डिवोर्स हुआ उनका, तो वो डिवोर्स कैसा हुआ, acrimonious. Clear friends? They had an acrimonious divorce, यानी बड़ा कड़वा तलाक, बड़ा कटु तलाक। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एनोमली। एनोमली का मतलब क्या होता है? एनोमली कहते हैं फ्रेंड्स अनियमितता को या असंगति को। क्लियर? एनोमली। और ये वर्ड है शायद ये थर्टीन फोर्टीन के आसपास होगा। एनोमली, एनोमली क्या हो गया फ्रेंड्स? अनियमितता, एनामली, एनामली। और ये वर्ड की नेचर क्या होगी? ये नाउन होगा, ये एडजेक्टिव होगा। एनामली क्या है फ्रेंड्स? नाउन। अब देखिए अभी आपको नहीं समझ आ रहा होगा कि कौन सा वर्ड नाउन हो सकता है, कौन सा एडजेक्टिव हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे आप थोड़ा सा आगे बढ़ते जाएंगे, जहां आपने हंड्रेड टू हंड्रेड वर्ड्स यहाँ समझ लिए, तो उसके बाद आपको एक फीलिंग होने लगेगी कि ये वर्ड है तो इसकी नेचर क्या होगी। क्लियर? तो एनामली यानी असंगति या अनियमितता। क्लियर हो गई फ्रेंड्स? कई बार हम क्या करते हैं, ब्लड टेस्ट हमने कराया, एक लैब पे ब्लड टेस्ट, ब्लड टेस्ट कराया तो कुछ और था, दूसरी लैब पे चले गए तो वहाँ कुछ और निकला, सेम ब्लड था, रिजल्ट सेम नहीं निकला। तो हम क्या कह सकते हैं, there is an anomaly in my blood test. Clear friends? There is an anomaly in my blood test. Clear? और इसी से एक वर्ड बन जाता है फ्रेंड्स, ये नाउन है एनामली, इससे एक एडजेक्टिव भी बन जाता है और वो होता है एनामलस।
एनामलस। और ये क्या बन जाता है? ये हो जाता है एडजेक्टिव। और इसका जो मतलब क्या हो गया फ्रेंड्स, यहाँ असंगति है तो यहाँ क्या हो गया? असंगत या असामान्य या अनियमित। अनियमित। बात क्लियर हो गई, यानी एनामलस, असंगत, असामान्य और अनियमित। कई बार हम कह देते हैं भाई असंगत अवस्था है, यानी anomalous situation. Clear friends, anomalous situation यानी असंगत अवस्था। बात क्लियर है फ्रेंड्स? हिंदी का राइटिंग समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलिए थोड़ा कोशिश कर लेंगे, समझ में आ जाएगा। मैं भी कोशिश करूंगा साफ साफ लिखूं। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एप्टीट्यूड। एप्टीट्यूड बड़ा कॉमन वर्ड है और एप्टीट्यूड से हमें एक तुरंत हमें स्ट्राइक हो जाता है टीचिंग एप्टीट्यूड। क्लियर फ्रेंड्स? तो एप्टीट्यूड का जो मतलब होता है, देखिए ये जो वर्ड है, वर्ड है फ्रेंड्स ये नाउन, और इसका मतलब होता है योग्यता। क्लियर? और योग्यता के साथ साथ कोई रुचि हो सकती है, झुकाव हो सकता है, अभिरुचि हो सकती है। रुचि भी कह देते हैं, अभिरुचि भी कह देते हैं और झुकाव भी कह सकते हैं इसको। Clear friends? एप्टीट्यूड। और एक वर्ड और, हाँ, इसको हम टैलेंट भी कह सकते हैं, टैलेंट। तो एग्जाम्पल क्या लें? एग्जाम्पल वही ले लेते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड यानी शिक्षण अभिरुचि। क्लियर हुआ फ्रेंड्स वर्ड? नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एलिमनी। और एलिमनी क्या होता है? ये भी नाउन है फ्रेंड्स एलिमनी। और एलिमनी का मतलब होता है निर्वाह भत्ता, यानी जब डाइवोर्स हो जाता है, जिसको हम कह देते हैं तलाक हो जाता है, तो तलाक होने के बाद जो वाइफ है वो कोर्ट में एक प्ली डाल देती है कि मुझे जो है तलाक के बाद निर्वाह भत्ता चाहिए। तो जो भत्ता कोर्ट वहाँ डिसाइड कर देती है किसको, एक तलाकशुदा महिला को, उस भत्ते को हम क्या कहते हैं? एलिमनी कहते हैं, यानी जीवन निर्वाह भत्ता। और किसके लिए? Specially in the sense of a divorcee. Clear friends? तो यानी इसको हम कह दें निर्वाह भत्ता, तलाकशुदा को। क्लियर फ्रेंड्स, बात समझ में आ गई? यानी she receives alimony from her ex husband, simple सा सेंटेंस हमारा बन गया। She receives alimony from her ex husband, यानी एक्स हस्बैंड से उसको क्या मिलता है? एलिमनी मिलती है, निर्वाह भत्ता मिलता है। क्लियर फ्रेंड्स, तो चलिए नोट कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स अटोन, और अटोन का मतलब होता है प्रायश्चित करना। और एक चीज़ और मैं बता दूं, जहां भी अटोन आता है ये जो प्रपोजिशन फॉलो करता है ये फॉलो करता है फॉर को। क्या? फॉर, यानी अटोन फॉर। और यहाँ शायद ये 17 वर्ड होगा अटोन। क्लियर? और मतलब हुआ, अच्छा ये वर्ब वर्ड क्या है फ्रेंड्स? ये वर्ब है, यानी अटोन वर्ब और प्रायश्चित करना, और फॉलो करता है फॉर को, यानी हम कह सकते हैं you should atone for your fault या atone for his crime. You should your fault. Clear हो गया? यानी आपकी जो गलतियां की हैं आपने उन पर आपको प्रायश्चित करना चाहिए, यानी अटोन और प्रपोजिशन फॉलो करता है फॉर। क्लियर है फ्रेंड्स? या atone for his crime, his क्या फ्रेंड्स, योर लिख लेते हैं यहाँ, योर क्राइम, यानी अपने क्राइम के प्रति प्रायश्चित कर लो। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एम्बिगुअस। एम्बिगुअस, देखिए A M B I G U O U S, ambiguous, spelling पे स्पेशली ध्यान देते चले। और यहाँ जो ये वर्ड है ये है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और इसका जो अर्थ होता है वो होता है द्विअर्थक या अस्पष्ट, और यू कैन से अनक्लियर या डाउटफुल।
Doubtful. Clear friends? हम कई बार ऐसी भाषा बोल देते हैं जो द्विअर्थी होती है, जिसके दो सेंस निकलते हैं, एक अच्छा निकलता है एक बुरा निकलता है, तो वो भाषा कैसी कहलाती है? वो कहलाती है फ्रेंड्स एम्बिगुअस। तो we can say avoid the ambiguous language. Example ले लेते हैं, अवॉइड एम्बिगुअस लैंग्वेज, यानी जो द्विअर्थी भाषा है उसको बोलने से आप बचें। एक सिंगर है हनी सिंह, उसके जो शब्द होते हैं, सॉन्ग्स होते हैं, उनमें जो लैंग्वेज वो यूज़ करता है वो एम्बिगुअस होते हैं। तो Honey sings ambiguous songs, you can say Honey sings ambiguous songs. बात क्लियर हो गई friends, Honey Singh ambiguous songs. और you can say ambiguous meaning, यानी द्विअर्थी मीनिंग निकल रहा है कहीं, तो हम एम्बिगुअस मीनिंग भी वहां कह सकते हैं। और इसी से एक दूसरा वर्ड बन जाता है, वो बन जाता है फ्रेंड्स एम्बिग्यूटी, यानी ये तो एडजेक्टिव है, वो बन जाएगा noun. G U I A M B I ambiguity, G U I T Y, और ये I T Y जुड़ते ही क्या बन गया फ्रेंड्स, ये बन गया नाउन। और इसका मतलब हो गया द्विअर्थकता या अस्पष्टता, ता लग जाता है, द्विअर्थकता और अस्पष्टता। क्लियर हो गई बात? यानी हम कह सकते हैं कि his actions showed moral ambiguity, कि उसके जो कारनामे हैं वो बताते हैं उसकी मोरल एम्बिग्यूटी को, यानी नैतिक रूप से अस्पष्टता को बताते हैं। Clear friends? His action, his actions shows show his moral ambiguity, यानी नैतिक द्विअर्थकता। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? और you can see this sentence, this statement has a lot of ambiguity, कि ये जो स्टेटमेंट है, ये जो तथ्य है, ये जो वाक्य है, इसमें बहुत अधिक अस्पष्टता है। तो वहाँ भी हम यूज़ कर सकते हैं कि your statement और this statement has a lot of ambiguity. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट वर्ड आता है और वो है एब्ज्यूर। एब्ज्यूर क्या होता है फ्रेंड्स? एब्ज्यूर होता है गिव अप, यानी त्याग देना। देखिए, किसी भी चीज़ को जब हम शपथ लेकर त्याग देते हैं, क्या शपथ, यानी give up with an oath, किसी ओथ के साथ त्याग देते हैं तो वहाँ हम वर्ड यूज़ करते हैं एब्ज्यूर। जैसे हम धर्म त्याग देते हैं, तो जब हम धर्म त्यागते हैं तो हम एक शपथ लेते हैं कि मैंने इस धर्म को छोड़ दिया और अब मैं इस धर्म में आ रहा हूँ, तो वहाँ हम कह सकते हैं अब्ज्यूर द रिलीजन और अब्ज्यूर क्रिश्चियनिटी और अब्ज्यूर हिंदुइज्म। क्लियर फ्रेंड्स? तो एब्ज्यूर क्या है? एब्ज्यूर है त्यागना, और ये वर्ड क्या है फ्रेंड्स? ये वर्ब है, यानी गिव अप और शपथ पूर्वक त्यागना। बात क्लियर हो गई? शपथ पूर्वक त्यागने को हमने क्या कह दिया? एब्ज्यूर कह दिया। तो एग्जाम्पल हम ले सकते हैं abjure Christianity, C H R I S T I A N I T Y, Christianity, और सी फ्रेंड्स कैपिटल होना चाहिए। अब्ज्यूर क्रिश्चियनिटी यानी जो क्रिश्चियनिटी है उसको त्याग दिया। और abjure his religion, he abjured his religion, यानी उसने अपना धर्म त्याग दिया। क्लियर? चलिए पूरा सेंटेंस ही बन जाएगा अगर ही भी लिख दे तो, he abjured, he abjured his religion. और इसी से एक वर्ड बन जाता है फ्रेंड्स, ये तो वर्ब है, अगर इसकी नाउन की बात करें तो वर्ड बन जाता है एब्ज्यूरेशन। एब्ज्यूरेशन, और ये क्या है? नाउन है, और इसका मतलब होता है सशपथ त्याग, शपथ और त्याग। और कैसे शपथ? सशपथ त्याग। क्लियर? यानी जब हम किसी चीज का सशपथ त्याग कर देते हैं तो वहां हम वर्ड यूज करते हैं एब्ज्यूरेशन। और हम ये कह सकते हैं अगर हम वर्ड यूज करें एब्ज्यूर द रिल्म, यानी swear an oath to leave a country forever, he abjured the realm, he abjured, he abjured the realm. तो क्या मतलब होगा इसका कि he swear an oath to give up his country forever. Clear हो गया फ्रेंड्स, बन गया, सेंस आ गया। और एक चीज़ और बता दूं, इसको हिंट एक लर्न करने के लिए एब्ज्यूर को एक हिंट दे देता हूं, आप कभी नहीं भूलेंगे। जो हमारी गलत आदतें होती हैं जिसको हम कह देते हैं ऐब, क्या ऐब, एक अपनी सामान्य भाषा में ऐब कह देते हैं, तो ऐब को हमें क्या कर देना चाहिए, त्याग देना चाहिए। कोई भी बैड हैबिट है, कोई भी ऐब हमारे अंदर है, उसको हमें त्याग देना चाहिए। तो अगर हम लर्न कर लें कि ऐब त्यागे जाते हैं, ऐब त्यागे जाते हैं, तो हमें इस वर्ड का मीनिंग लर्न हो गया, एब्ज्यूर, और एब्ज्यूर से मतलब ऐब। क्लियर हो गया लर्न, त्यागे जाते हैं। इसी से मिलता जुलता एक वर्ड है यहाँ जो ट्वेंटीथ नंबर पे है, वो है फ्रेंड्स एडज्यूर। यहाँ तो बी था लेकिन यहाँ डी है। और जो एडज्यूर है, देखिए ये वर्ब है तो ओबियसली इसकी नेचर भी क्या है, ये वर्ड भी वर्ब ही होगा। तो एडज्यूर का मतलब होता है फ्रेंड्स रिक्वेस्ट और अर्ज, और अर्ज यानी प्रार्थना करना या विनती करना या अनुरोध करना, ये अब्ज्यूर होता है, यानी रिक्वेस्ट या अर्ज। जैसे मैं कहूं कि I adjure you to tell the truth, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं भाई सच बता दे, तो I request you to tell me the truth, to tell me the truth. बात क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ क्या हो गया, ये हो गया रिक्वेस्ट करना। और एक चीज़ और है, एक हिंट आपको दे दूं, अगर हम एडज्यूर की बात कर रहे हैं तो हम, हम जो हमारे ऐड होते हैं यानी एडवर्टाइजमेंट जो होते हैं, उनमें प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए क्या किया जाता है, वहाँ हमें दिखाया जाता है भाई ये प्रोडक्ट अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा है। क्लियर? वो एडवर्टाइजमेंट में डिफरेंट मीन्स से हमें दिखाते हैं, डिफरेंट वेज होते हैं एडवर्टाइजमेंट के। तो एडवर्टाइजमेंट से हम क्या करते हैं, जो कंपनी है वो रिक्वेस्ट करती है कि आप एडवर्टाइजमेंट हम दिखा रहे हैं, इसको हमारे प्रोडक्ट को खरीद लो। तो एक हिंट हम लर्न कर सकते हैं यहाँ कि एड में रिक्वेस्ट की जाती है, अब ज़रा देख के बताना ये जो मैंने हिंट दी है कि इनसे कभी भूल पाएंगे या नहीं। क्लियर? यानी हमेशा के लिए लर्न हुए कि नहीं हुए वर्ड्स। ऐड में रिक्वेस्ट करते हैं और ऐब त्याग दिए जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आज का lecture यहीं कंप्लीट करते हैं। और lecture आपको पसंद आया कि नहीं आया कमेंट करके ज़रूर अपनी राय दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स को शेयर करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल और लाइक बटन को दबाना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Now thanks for watching this video.